आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, लंबा लेक्चर होगा लेकिन मैं एक एक चीज आपको समझाऊंगा। क्या pakistan, भारत और china साथ में आएंगे afghanistan के लिए? चलो चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, इंस्टा पे फॉलो करो, टेलीग्राम पे आओ। यूपीएससी का फाउंडेशन कोर्स दोस्तों 28 तारीख को लॉन्च हो रहा है, हमारा ऐप भी 28 तारीख को लॉन्च होगा, परसों लॉन्च होगा। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको वो कोर्सेज मिलेंगे। हम उतना ही ले रहे हैं जितने में हम सस्टेन कर पाए बस। अमेरिका और तालिबान ने डील साइन की है, हिस्टोरिक एग्रीमेंट 29 फरवरी 2020 की। अमेरिकन फौज 2001 से अमेरिका की फौज afghanistan में है। नाइन इलेवन के बाद अमेरिकन फौज जो है वह afghanistan में गई कि अब तो आतंकवाद कम सफाया कर देंगे, लेकिन 20 साल हो गए कुछ नहीं मिला। एक एग्रीमेंट साइन हुआ 2020 में, फाइनली अमेरिका की फोर्सेस afghanistan से बाहर आएंगी। लेकिन यही प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये अमेरिका का गलत डिसीजन है, अगर अमेरिका इस समय afghanistan से चला जाएगा तो फिर प्रॉब्लम होगी। भाई देखो 1979 में afghanistan में रेवोल्यूशन हुआ, 10 साल तक सोवियत अफगान वॉर चला, 1989 से लेकर 1996 तक सिविल वॉर हो गया और सिविल वॉर में तालिबान जीता। अब 1996 से 2001 तक तालिबान का राज चला। अब तालिबान का जो राज था वो बहुत ही भयावह था। दुनिया भर के आतंकी और दुनिया भर की आतंकवादी संगठन जो है वो तालिबान में पनपे। भारत को बहुत नुकसान हुआ, सबको नुकसान हुआ। फिर अमेरिका जब गया तब चीजें बिल्कुल सही होती हैं और अब जो है अमेरिका एकदम से छोड़ के जा रहा है। तो आप समझिए कि पहली बात तो अमेरिका ने तालिबान से डील साइन की है, इसमें जो afghanistan की फोर्सेस है वो इन्वॉल्व नहीं है। तो आतंक की जमीन बन गया था। जब अमेरिका गया तो अमेरिका रहा तो वहां पे इलेक्शंस हुए, लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ती गई क्योंकि शुरुआत में तो अमेरिका और बाकी जो फोर्सेस थी, मतलब कनाडा की और ऑस्ट्रेलिया, सब लोग मिलके, जो भी यूरोप, जितने भी यूरोपियंस हैं, इनफैक्ट भारत की भी कुछ सैनिक थे अमेरिका के साथ, मतलब काफी लोगों ने मिलके यहां पे वार किया, ठीक है, तालिबान के ऊपर। लेकिन दोस्तों धीमे धीमे तालिबान का फिर उदय हो गया। afghanistan में आप अंदर तो जा सकते हैं लेकिन बा-, बाहर आना बड़ा मुश्किल है, पसीने छूट जाते हैं। तो अब दोस्तों जब कुछ नहीं मिला अमेरिका को, अमेरिका को लग रहा था कि यहां पे ऑयल रिजर्व्स हैं और सब कुछ है और अफीम की खेती बहुत बढ़िया होती है, हम खूब पैसा कमाएंगे। एक उनका इंटेंशन ये भी था, वो भी पूरा नहीं हुआ। तो फाइनली 29 फरवरी को 2020 में afghanistan मतलब तालिबान और अमेरिका ने हिस्टोरिक एग्रीमेंट किया और जो सबसे बड़ा अभी तक कॉन्फ्लिक्ट रहा है अमेरिकन हिस्ट्री का, जिस आप afghanistan में अच्छे खासे अमेरिकन सैनिक थे, अब वो बाहर आ रहे हैं। 2 ट्रिलियन डॉलर फूके अमेरिका ने और उसको कुछ भी हासिल नहीं हुआ। ऐसा नहीं है, नहीं ये कहना गलत होगा कुछ भी हासिल नहीं हुआ, अमेरिका को मिला, लेकिन जो अमेरिका का मेन इंटेंशन था कि खत्म कर देंगे तालिबान को, वो नहीं हो पाया। इस समय आप समझिए कि ज्यादा अमेरिकन सैनिक नहीं है और ढाई हजार अमेरिकन लाइफ्स, ढाई हजार अमेरिकी सैनिकों ने अपनी जान गंवाई है। आप समझ रहे हैं। अब जो बाइडन ने बोला कि 11 सितंबर 2021 तक एक भी अमेरिकी सैनिक afghanistan में नहीं रहेगा, हम विड्रॉ कर लेंगे। पहले 16 मई को होना था, मतलब पहले मई को होना था, अब ये 11 मई हो गया, 11 सितंबर हो गया। तो 16 मई 2021 को चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वैंग यी ने बोला, वैंग यी बहुत ज्यादा खुश नहीं है इस विड्रॉल से, इसको हेस्टी बोला कि जल्दबाजी में हो रहा है। और यहां तक यूनाइटेड नेशंस की मीटिंग को भी बुलाए, बुलाने की उन्होंने अपील की, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर को भी बुलाया, pakistan से भी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन की, क्योंकि दोस्तों अमेरिका का जाना यह भारत के लिए भी, pakistan के लिए भी और चाइना के लिए भी प्रॉब्लम में होगा। चाइना इस समय क्यों इतना चिंतित है विड्रॉल के लिए? जो अमेरिकन सैनिक, देखिए चाइना और अमेरिका की तो दुश्मनी है ना, ट्रेड वॉर चल रहा है, तो इस समय चाइना की क्यों बैंड बजी पड़ी है दोस्तों? उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। देखो जो अमेरिका है, अमेरिका के जो ट्रूप्स हैं, मैंने बताया कि जब अमेरिका आया तो सब कुछ ठीक था, लेकिन अब अमेरिका जा रहा है तो सबको यह डर है कि फिर इस रीजन में आतंकवाद फैलेगा। चाइना pakistan में कंसीक्वेंसेस बहुत खतरनाक हो सकते हैं, इकोनॉमिक चैलेंजेस हो सकते हैं। आप समझ रहे हैं? आप ये समझिए कि एक stable afghanistan Bharat, pakistan, China तीनों के लिए अच्छा है। और अगर अनस्टेबिलिटी होगी तो चाइना को भी प्रॉब्लम, pakistan को भी प्रॉब्लम, pakistan को तो सबसे ज्यादा क्योंकि उससे बाउंड्री शेयर करता है, और हमको भी प्रॉब्लम होगी। तो हो सकता है चाइना, pakistan और भारत तीनों साथ में आ जाए, लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह बहुत ज्यादा मुश्किल है। ये आप देख सकते हैं टोटल तीन सौ अट्ठानवे डिस्ट्रिक्ट है afghanistan में, अट्ठानवे, तीन सौ अट्ठानवे में से 214 जो लाल में है कंटेस्टेड है। एक तरफ है afghanistan की सरकार, दूसरी तरफ है तालिबान। तो तालिबान देखिए सत्तासी डिस्ट्रिक्ट को कंट्रोल करता है और जो गवर्नमेंट ऑफ afghanistan है वो सत्तानवे डिस्ट्रिक्ट को कंट्रोल करती है। आप ये समझिए, यानी कि और बाकी जो रेड में है 214 वो कंटेस्टेंट है, यानी कि तालिबान के पास अच्छा खासा कंट्रोल है और इन कंटेस्टेड एरिया में भी तालिबान का पलड़ा भारी है। इसीलिए अमेरिका ने तालिबान से डील साइन की है, afghanistan से नहीं। अमेरिकी सरकार ने शुरुआत में यह वादा किया था कि हम, हम afghanistan में फ्री इलेक्शन, इलेक्शंस करवाएंगे, औरतों को ज्यादा राइट, जो अमेरिका ने किया। लेकिन अब दोस्तों तालिबान का उब-, तालिबान के उभरने का मतलब यह है कि दिक्कतों का उभरना। उसके बाद तालिबान मान नहीं रहा है। आपको बता दूं कि सब कुछ हो गया, इस्तानबुल में 24 अप्रैल को मीटिंग शेड्यूल की, तालिबानियों ने बॉयकॉट कर दी।
तालिबानियों ने बोला बॉयकॉट, कि हम मीटिंग अटेंड ही नहीं करेंगे, क्योंकि अभी तक अमेरिका बोल रहा था कि मई में जाएगा, अब यह सप्ताह सितंबर कर दिया। यानी कि इस तरीके का बिहेवियर आप देख रहे हैं कि तालिबान जो है उसने अभी से ही अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए हैं। तो अगर अमेरिकन फोर्सेस गई, खतरनाक होगा ये। इसीलिए अमेरिका चाह रहा है कि या तो pakistan में बेस बना ले या भारत में बेस बना ले। भारत बेस बनाने का देगा नहीं, ऐसे थोड़ी ना कि यहां पे बेस बना। अमेरिका की मिलिट्री भारत में क्यों? मैं भी इसके विरोध में हूं। उसका रीजन यह है क्योंकि अगर अमेरिका का बेसिस, बेस भारत में होगा तो भैया जो अमेरिका, मान लो तालिबान अमेरिका पे अटैक करेगा तो उसके टारगेट पे भारत भी होगा, क्योंकि हमारी जमीन पे अटैक होगा। तो इसके फेवर में तो नहीं। अब ये pakistan की भी प्रॉब्लम, लेकिन फिर अब अमेरिका जाए तो जाए कहां, कहां वो बेस बनाए, कहां वो जाके afghanistan पे नजर रख सके। तो अगर china की बात करें दोस्तों, 2000, अब हम तीनों की बात करेंगे, china, pakistan और india, सबके लिए क्या-क्या है। china बहुत खुश हुआ था जब अमेरिका ने इन्वेड किया था। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में यह प्रस्ताव china ने पारित किया। आमतौर पर china वीटो कर देता है, पता है क्यों? क्योंकि china को पता था कि भैया अमेरिका इधर डाइवर्ट हो जाएगा और हमको अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, यूरेशियन कॉन्टिनेंट में आ रहा है और हो सकता है कि हमको कंटेन करने के लिए, अभी तक अमेरिका यूरेशियन कॉन्टिनेंट में एशिया में नहीं घुसा था, मतलब इधर मिडिल ईस्ट में घुस गया था लेकिन इधर नहीं आया था, इधर साइड एकदम भारत के करीब, लेकिन अब आ गया है। तो हो सकता है china के लिए प्रॉब्लम करे, लेकिन यह हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि स्ट्रैटेजिक अपॉर्चुनिटी हमको मिलेगी। 20 साल से china के इतने पैसे, अ, अमेरिका के इतने पैसे afghanistan में फूके गए हैं और एक तक्का जो है वो इधर डाइवर्टेड है, तो china के लिए अपॉर्चुनिटी है। ओके, हम बहुत कुछ कमा सकते हैं। साथ ही साथ china वैसे फॉरेन इंटरवेंशन अपोज करता है, लेकिन इसमें इसने बिल्कुल सपोर्ट किया। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का जो रेजोल्यूशन था इसने साइन किया। और यहां पे china भी बोल रहा था कि एक नई सरकार afghanistan में आनी चाहिए। उसका एक रीजन यह भी है ना कि बे-, बेटा इधर नॉर्थ साइड में जिंजियांग है, ठीक है, china के इधर नॉर्थ साइड में ना जिंजियांग प्रोविंस। अब प्रॉब्लम यह है कि ये china से जो जिंजियांग है वहां पे वीगुर मुस्लिम्स हैं, और वीगुर मुस्लिम्स के बारे में china मानता है कि बड़े कट्टर टाइप के हैं। अगर afghanistan अनस्टेबल रहेगा, वीगुर बहुत टाइम से आजादी की मांग कर रहे हैं, afghanistan अनस्टेबल रहा तो afghanistan इन वीगुरों को सपोर्ट करेगा, वो हथियार देगा इनको।
जो अल्टीमेटली हमारे लिए प्रॉब्लम करेगा। मैंने वीगुरो का जेनोसाइड जो हो रहा है china में, उस पर एक वीडियो बनाया, आप देखिएगा। तो इसलिए भी china नहीं चाहता था कि afghanistan से अमेरिका वापस जाए, और अभी afghanistan का वापस, अमेरिका का afghanistan से वापस जाना china के लिए और बड़ी सरदर्दी है, क्योंकि वैसे ही china वीगुरो पे जुल्म ढा रहा है। यह भी तालिबान के माइंड में होगा कि कुछ ना कुछ करके इनको सपोर्ट दे और इस एरिया को आजाद कराए। बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट है china का afghanistan के साथ, यह हो सकता है आगे जाके। pakistan के लिए क्या प्रॉब्लम है? pakistan की तो ढाई हजार किलोमीटर की बाउंड्री ही है afghanistan से। afghanistan के लिए सेफ हेवन है pakistan. आपको बता दूं कि ये तालिबानियों को, मुजाहिदीन को pakistan की आईएसआई ने ट्रेन किया था, और बाद में यही मुजाहिदीन, यही तालिबानी भारत के लिए, सॉरी pakistan के लिए सिरदर्दी बन गए, सिरदर्दी बन गए थे ये। अमेरिका तो इन मुजाहिद को ट्रेन करता ही था, पैसा pakistan को देता था, pakistan इनको हथियार देता था, ट्रेनिंग देता था। मतलब अमेरिका इनडायरेक्ट ट्रेनिंग देता था, pakistan को पैसा देता था, बदले में pakistan जो है वो अफगान, afghanistan के लड़ाकों को ट्रेन करता था। बाद में ये सिरदर्द बन गए pakistan का ही, pakistan में इन्होंने अटैक शुरू कर दिए। तो, तो बाउंड्री ही लगती है, सिक्योरिटी चैलेंजेस है pakistan के लिए, ऊपर से china के लिए भी सिक्योरिटी चैलेंजेस है। अभी मैंने आपको बताया, अभी भारत पे भी आऊंगा मैं। pakistan वैसे भी लोन्स पे डिपेंडेंट है, 500 मिलियन डॉलर का लोन आईएमएफ ने दिया है, 6 बिलियन डॉलर अमेरिका देता था। अभी 2019 में सैंक्शन हुआ, हालांकि अमेरिका ने सिक्योरिटी असिस्टेंस जो है वो कम कर दिया है, ये सब करता था। तो pakistan वैसे अभी ये सब झेल नहीं सकता, लेकिन अगर afghanistan pakistan पर अटैक करेगा, specially FATF, federally administered tribal areas, तो ये pakistan के लिए प्रॉब्लम होगी। इन एरियाज पे भी pakistan, जब अमेरिका को उसने नहीं छोड़ा तो pakistan की क्या औकात है, pakistan की क्या बिसात है। तालिबान ताकतवर हो गया है और ज्यादा, पिछली बार से कहीं ज्यादा ताकतवर हो गया है। आप ये समझिए। भारत की बात करते हैं, भारत के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, एक तो भारत को टेबल पे बैठाया नहीं, भारत से पूछा नहीं, अब पॉलिटिकल सेटलमेंट हुआ नहीं। यहां पे आप समझिए कि जितने भी तालिबानी हैं, हो सकता है क्योंकि pakistan का एक इंटरेस्ट भी है ना, pakistan का इंटरेस्ट कश्मीर है, कश्मीर भारत का हिस्सा है, लेकिन हो सकता है तालिबान के आने के बाद ये मुजाहिदीन कश्मीर की तरफ डाइवर्ट हो जाएं, ये जो तालिबानीज है, आतंकी है।
और अफगान तालिबान को pakistan पूरा सपोर्ट देगा भारत के खिलाफ। सबसे बड़ी दिक्कत भारत के लिए है, सिक्योरिटी चैलेंजेस भारत के बहुत ज्यादा हैं। हक्कानी नेटवर्क से भारत को बहुत सावधान रहना है, क्योंकि पिछली बार भी लश्कर तैयबा जैश ए मोहम्मद ने भारत की सिरदर्दी पैदा कर दी थी। पूरा का पूरा विमान आईसीजी 841 1999 में हाईजैक करके ले गए थे afghanistan, तो यह दिक्कत होगी। और फिर वही है कश्मीर में, हो सकता है बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि अफगान तालिबान जो है pakistan को सपोर्ट दे और कश्मीर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करे, हमारी सिक्योरिटी के लिए डबल टास्क हो जाएगा। तो अगर इस बात के जवाब को खोजने की हम कोशिश करें कि क्या वाकई में china जो है वो सपोर्ट करेगा, देखिए इसकी पॉसिबिलिटी इसलिए ज्यादा है, फॉरेन मिनिस्टर वैंग यी के जो रिसेंट स्टेटमेंट है उसके ये तो क्लियर है कि afghanistan में china पीस चाहता है, स्टेबिलिटी चाहता है। pakistan को भी लोन मिल रहा है, pakistan को लोन मिल रहा है, china चाहता है स्टेबिलिटी, तो pakistan भी ये नहीं चाहेगा। हालांकि pakistan china कश्मीर पे इशू पे दोनों ही भारत के अगेंस्ट है, लेकिन दोनों ही ये नहीं चाहेंगे कि अनस्टेबल afghanistan हो और हमारे यहां प्रॉब्लम हो, तो pakistan और china दोनों ही इनको कंटेन करने की कोशिश करेंगे और हो सकता है बहुत जल्दी एग्रीमेंट भी साइन कर। और जहां तक भारत की बात है, भारत china और pakistan से दोनों से ही अच्छे रिलेशन इस समय नहीं, china से तो बिल्कुल नहीं है। अभी 2020 का जो हिमालयन बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट हुआ, फिर 370 जो हमने एब्रोगेट किया, दोनों से ही दिक्कत है। तो कुल मिला के बात यही आ जाती है कि क्या भारत china pakistan तीनों साथ में आएंगे, तीनों कोऑपरेट करेंगे जो afghanistan में पीस प्रोसेस चल रहा है, क्या होगा? तालिबान तो डोमिनेट करेगा पॉलिटिकल लैंडस्केप को। भारत के इकोनॉमिक इंटरेस्ट, भारत ने afghanistan में भर भर के इन्वेस्टमेंट भी तो किया है, सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट तो भारत ने किया है, china ने भी किया है, लेकिन भारत ने बहुत किया, तीन बिलियन डॉलर का। अब वो तालिबान पूरी कोशिश करेगा कि खत्म कर दो इसको। मेरा मानना यह है कि बहुत मुश्किल है कि भारत pakistan china साथ में आ जाए, बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, इंपॉसिबल है। कुछ अगर बहुत मतलब एकदम चमत्कार हो गया तब अलग बात है, लेकिन फिलहाल तालिबान का आना और अमेरिका का जाना यह डेंजरस है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.